वेलकम दोस्तों अगर आपने अपनी कंपनी का बुक्स अप अकाउंट्स फाइनल से लिए 2023 चोईस का टैक्स ओडिट के परपस से फाइनल कर लिए तो डेफिडेटली अब हमें अकाउंटिंग सॉफ्टवेर का जो डाटा है वो सीए की ओपिस में सेंड करना पड़ेगा टै लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर अपने इसी टॉपिक पर डिसकस करेंगे कि सीए की ओपिस में जो हमारा टैक्स ओडिट का जो डाटा है के वो ही डाटा सीए की ओपिस के अंदर पहुंचे और दूसरा डाटा हमारे पास ही रह जाए तो इसके लिए में क्या-क्या और किस परकार सी किया जता है वो भी आप लोगों को इस वीडियो के अंदर देखने को मिलेगा तो वीडियो का पर इंटरेस्टिंग है विसेस कर उन फ्रेसर अकाउंटेंट लोगों के लिए जो पहली बार डाटा को सेंड करेंगे सीए के ओपिस में तो किस तरी किस हमें किस तरी किस हमें डाटा फोल्डर त्यार करना है और किस तरी किस हमें सिक्योर्टी रानी है तो वीडियो के शुरुआत करें उसे पहले आपस एक छोटा सा निवेदन भी है वीडियो कर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जुरूर कर देना और चैनल पर पहले बार रहें तो चैनल को भी जुरूर सब्सक्राइब करने रहा है तो सबसे पहले में लिए मेरे पास यह कंपनी open है और मेरे पास financial 2423 और इसी company के अंदर मेरे पास में 2000 23 चोइस का भी डाड़ा जो के मैंने प्रिपेर कर लिए Tax आप सबसे पहले माम लिजिए, अपने जाते हैं डाटा पे और यहां पर आपको मिलेगा डाटा बाथ से क्या होगा यह आपको यह पता चल जाएगा भी आपकी जो यह शॉफ्ट्वेर हूं, यह डाटा आपका काहा से उठा रहा है तो यहां आपको पूरा पता चल देगा यहां कि इस location से आपका जो टेली software डाटा को उठा रहे है यह एक चीज़ आपको पता चल रहे है अब दूसरा आपको इस बात का ध्यान रखने है यह जो आपकी company है इस company का data का जो number है फोल्डर का जो number आ रहे है वो number कितने दो आते आपको ध्यान वे रहे हैं अब अपने बात है कि माली जी अब इस यह जो company है और इस company का जो मेरा फोल्डर नंबर है वो है यह है 0101 0020 ठीक है और अब डेट ब्यां देख सकते हैं लटेश्ट इसके अंदर जो working हुई है बारा स्टमबर दोहजार चोईस की हुई है ठीक है अब माली जी अगर मैंने इस फोल्डर को सारे को सारे को सी को किसमें सेंड कर दिया तो यानि कि मेरा पिछले सालों का रिकोर्ड भी सी कंदर जा रहे हैं और अभी जो फर्जेंट फाइनस लिए चाट रहा है तो हुजार त और होगा यहार पर आपको यह तो दो दिन का वेट करना पड़ेगा जब तक आपकी टे ice audit ना हुझे, अब आप चाहते हैं भी आपकी business की accounting भी आपको continue रखने है day to day, तो आपको क्या करना पड़ेगा, उस data को split करना पड़ेगा, भी आपका 2024 का जो record है वो आपके पास ही रहे ठीक है, अब उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, data को split करना पड़ेगा, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, data पर जाएंगे और यहां पर split option पर select करेगे, और उसके बाद में एक बार आपको verify data आएगा, भी verify data क्या पुछेगा, भी आप अपनी company का एक पर नाम चेक कर लो, और दूसरा आपके company का folder चेक कर लो, भी 01W020, यह आपका folder है, किसी कोई करना हैंगा, यह नहीं करना, कि किसी को करने, तो इसके लिए वापीस data, और split, और split data, अब यहां क्या भाझेगा, जैसि अपने इंटर्व लेंगे from 1 April 2000 चोईस, यानि कि अब एक अप्रेस्ट 2024 सा डाटा मेरा अलग हो जाएगा करेंगे असेट करेंगे और मैंने इसको यस कर दिया अब मैं यह चाहरा था भी मेरा जो continue काम में मेरे आपिस के अंदर चलता रहे मेरे को tax audit होने तक का मेरे को इंतजार ना करना पड़े अब यह मेरा data यहाँ पर supply हो रहा है जैसे data supply हो जाएगा मेरे पास में यह company over create हो जाएगी वो अपने देखते हैं जैसे यह मारा 100% complete हो जाता है अब देखो यहाँ पर data आगया अब इसमें क्या जेगे जो मेरी एक main file थी वो रहे लिए उसके बाद में smart trading company यह थी मारी main file ठीक है और उसके बाद में अब आपका data एक अपरेल 2018 से तो अलग हो जाएगा और उसके बाद में एक अपरेल 2024 है वो data आपका अलग हो जाएगा अब यहाँ पर मेरे पास में 2024 का data है ठीक है ना अब इसके अंदर क्या होगा अब मैं मेरे company के अंदर already काम कर सकता हूँ और मेरे यहाँ गर अपने इसके अपरेल 2018 से यागा कि पुराना data आपको send करने यानि कि एक जार अठार से लेके अब यहाँ पर अपने जैसी अपने इस folder पर जाएगे तो यहाँ पर आपका एक अपर चलते हैं और select पर जाएगे तो यहाँ से आपको इदे को आपका data कितना नंबर था हमारा तो जीरो का अब यहाँ पर आपका एक अपर जोई सा उसका data तो बन गया यह और यह आपका अब रिकोर्ड बन चुक है और अगर आप चाहते हैं केवल 23 का data पूंचे तो आपको इस data को भी आपको सप्रीट कर लेड़ा है अब हमें क्या करना पड़ेगा इस फोल्डर को कोपी करेंगे लेकिन उससे पहले अपने को क्या करना पड़ेगा एक backup फाइल क्रियेट कर लेनी है किसकी फाइल करेंगे एक अपरेल 2018 का data करेंगी उसी का data में बेक अप लेने हैं तो बेक अप पे जैंगी और बेक अप पे जाने के पाद अपने को कि यहां पर सबसे पह chick look करने किसें ड्रれएं में करना है या अपने बीजन क्या क्या बिचे कर लों अब करो हूँ कर लिया और उसके बाद में यह मैंने कंपनी को स्ट कर दिया और उसके बाद में एक एक कि एरर आ रही है अब एरर आने का रीजन क्या यह विचेक कर लो आपके अपके अपने को ड्राइव से हटके में पात देना पड़ेगा इसके अंदर जो हमें डाटा को सलेक्ट करना होगा यह वन टाइम जो जीरो वा रहा था यह मारी कमपनी थे और यहां पर अपने को उसके बाद में यह सेलेक्ट कर लेंगे और end of list करेंगे अब हमारी उस फोल्डर के अंदर एक वेक फाइल त्यार हो चुकिए है अपने वहां पर चल देंगे सबसे पहले यह हमारा फोल्डर सा और इस फोल्डर के अंदर हमारी एक वेक फाइल त्यार हो जाएगी यह हमारा यह में यह फोल्डर सेलेक्ट किया था और इस फोल्डर के अंदर यह हमारी वेक फाइल त्यार हो चुकी है तो आपको करना क्या पड़ेगा इस बेक का फायल को कॉपी करने और यह आपको पेस्ट कर लेने और उसके बाद में आपको टेली सॉप्ट्वेर को बंद करने के बाद में जो हमारा डाटा का जो फोल्डर था इसको आपको यहां से कोपी कर लेना पूरे कोई और इसको भी आपर आपको पेस्ट कर लेना अब इसमें आपको जो बेकाफ फायल थी उसको यहां से हटा दो क्योंकि बेकाफ फायल को हमने कोपी और इस फायल को आपको करना क्या होगा एक जिप फ स्मार्ट एडिंग अपनी करना मेरें लिख दिया। याप यह जो फाइल है इसके आगे बी मैं यहां पर नांच चेंज करते हुआ। यह मैंने चेल कर दिया अब यह मेरे पास में दो फाइल है अब यह दोनों फाइलों को मेरे को सेंड करना पड़ेगा अब एक मेरे पास में बेकप और दूसरा है डाटा ठेके ना अब आपको क्या करना पड़ेगा अब डाटा माल दीजिए सॉप्ट्वेरिक अंदर सिधा ड डाटा बन गया इस डाटा के अंदर मेरी वो कंपनी आगी ठीक है अब मेरे को यहां पर क्या करना पड़ेगा जो यहां पर 100 का नाम जुआ रहे हैं इसको अटा के यहां पर समार्ट एंडिंग करूंगा और जैसे मैं इसको उठा के टेली सॉप्ट्वेर के ऊपर डालूगा तो इससे क्या बजाएगा मेरी वो कंपनी यहां पर ओपन हो जाएगी आप देखोगे बागी कंपनी आडगी और जिसका अपनी डाटा त्यार किया था केवल वही कंपनी आपको लेगी ठीक है और दूसरा आपको क्या ध्यान में लख रहे हैं आपको बेक अप लेने से पह लोगे का उनको कोई दिक्कत नए कंपनी को ओपन करते लगत यहां आप एल्टर पर जाके और यहां पर इसका जो सिक्यूर्टी है इसको नो भी कर सकते हैं और जो आपका लेटेस्ट पासवर्ड आपनी जो लगा रखा इसको पर वह आपको डालना पड़ेगा अब आपका और एंटर प्रेस करूंगा तो आप देखो कि आप मेरा बिना यूजर आड़ी पासवर्ड के डाटा ओपन हो चुक है तो इसलिए आपको पूरा डाटा का फोल्डर आपको पूरा सेलेक्ट सेंड नहीं करने हैं जैसे कि हमारा जो टेली सोट वेरा डाटा यह पूरा पूर और आपका एंट सेसरी जो डाटा का जो साइज है वो भी बड़ेगा वहां पर तो इसलिए आपको प्रेंटिकोलर उसी डाटा को सेलेक्ट करने उसी कोड को सेलेक्ट करने जिस कंपनी का आपने टेक्स ओडिट करवानी है आज कि आज कि इस वीडियो से जुरूर आपको सब्सक्राइब करें